अनिस्चता का काल में, in uncertain times, one of the biggest formulas जो आपको याद रखनी है, वो ये है, बूल जाओ अपने तकलीखों को और आगे बढ़ने पे ध्यान दू Forget about your difficulties and focus on progress क्योंकि जब अनिस्चता का काल आता है, तो आपको नई तरीके से काम करना पड़े जब आप नई तरीके से काम करेंगे, आपको नई difficulties आने वाली है इन difficulties को आपको अपने stride में लेना है, अपने लपेटे में लेना है So forget about your difficulties, focus on only progress कहने का मतलब है, चीज़े आसान नहीं रहने वाली है लेकिन आप जिद क्यों पकड़ रहे हैं कि जीज़े आजान होनी चाहिए, नहीं आसान, तो नहीं है आसान चीज़े difficult है, हाँ difficult है, हम difficulty झेलेंगे हम अपना physical abilities को push करेंगे, हम अपना mental abilities को push करेंगे, हम emotional abilities को push करेंगे, अगर हमको alternative काम करना है, alternative घर जाना तो alternative कारे घर जाएंगे अगर आज हमेशा हम 6 बचे जाते थे पहले, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको 11 बचे जाना पड़े, तो जाहिए, अगर आपको लगता है कि 10 आदमी से काम हो रहा था, अभी आपको खाली 6 आदमी बचे हुए हैं, और 6 आदमी से काम करना, तो करिए, आप तकलिफ को जेलने के लिए रेडी हो जाए, क्या प्रब्लम है, तो आप क्यों जीत पकड रहे हैं कि मैं तकलिफों को नहीं जेलूँगा, अभी है, यह नया सिटुएशन आ गया, नया सिटुएशन का मतलब है नया तकलिफ है, forget about the difficulties and the challenges that you are facing, focus on making progress, आपको यह देखना है कि मैं आगे बढ़ रहा हूं कि नहीं, मैं कदम ले रहा हूं कि नहीं, मैं जो strategy बना रहा हूं जो मिरे को आगे बढ़ाएगा कि नहीं, मैं जो technique use कर रहा हूं, यह जो tactic use कर रहा हूं मिरे को आगे बढ़ाएगी कि नहीं, क्योंकि तकलिफ है जो है न, अगर आपने अगर तकलिफों को बड़ा मान लिया और उससे जूजने के लिए आप रेडि नहीं होवें तो आपसे बड़ा हो जाएगा हो आपके हम ही हो जाएगा तो उसको आपने नहीं क्यों दें और उसमें क्या प्रॉब्लम है जितना हम तकलीफ को जेलेंगे अपना फिजिकल बॉडि एक्सपेंड होग अपना mental agility और शार्क होगा emotionally हम और पारफुल हो जाएंगे हटी कि मैं 10 रुपय बना रहा था पांच रुपया बन रहा है अब नया चीज करूंगा तो नया तरीके से करने के लिए नहीं कखली पे आने वाली है तो हो सकता है पांच को पचास बन जाए अरे आप effort तो डालिए अब भर्तू चीजे बातों में टाइम ना मेस्ट कीजे दस दोस्तों को पुण करें क्या होगा क्या हो किसी कुछ नहीं पूछना है आपको खुद को direction देना है so forget about your difficulties and focus on progress आप progress कर रहे हैं कि नहीं यहीं आपको देखना है and this is the message to all of you thank you very much you